वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका exam preparation में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूं। और साइंस के क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे थे, आज उन्हीं को आगे कंटिन्यू करते हैं। बहुत जल्दी सीरीज़ को हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। इसके बाद हम लोग अगला कौन सा सब्जेक्ट स्टार्ट करें ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। तो जैसा कि ये क्लास डेली रात को नौ बजे आती है, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर आप समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी के साथ UPPCS exam की प्रिपरेशन करते तो ये क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जिसमें मैं साइंस के क्वेश्चंस को सॉल्व करा रही हूँ। और आप देखेंगे कि ये क्लास डेली रात को नौ बजे आती है। चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है UPPCS और R O R O re-exam 2023 के नाम से, ठीक है। तो आप सर्च करेंगे तो आ जाएगी प्लेलिस्ट। और दोपहर एक बजे वाली क्लास में जीएस सेक्शन कवर करा रही हूँ, जिसमें हम लोग इंडियन ज्योग्राफी अभी कवर कर रहे हैं और उसके बाद अगला सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे। तो ये हो गई जानकारी आपके कोर्स से रिलेटेड जो आपको प्रिपरेशन में हेल्प करने वाला है। आज हम लोग जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं थ्री नाइन्टी फाइव क्वेश्चन अभी तक साइंस के कर लिए हैं। तो टोटल ये फाइव हंड्रेड क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। इसके बाद आप लोग कमेंट करके बताइए आप लोग को ज्योग्राफी पढ़नी है, हिस्ट्री पढ़नी है, पॉलिटी पढ़नी है, इन तीनों सब्जेक्ट्स में से या और कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है जिसके क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं वो आप लोग कमेंट करके बताएंगे। तो साइंस के बाद उसको स्टार्ट करूँगी। तो साइंस के फाइव हंड्रेड क्वेश्चन कराए हैं, लेकिन इसके बाद जो आप फाइव हंड्रेड क्वेश्चन मैं एग्जाम टाइम में कराऊंगी ना साइंस के, वो स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन के कराऊंगी। ये वन लाइनर क्वेश्चन इसलिए करा दिया कि फैक्ट तो आप लोग याद कर लेंगे कि अगर आप स्टेटमेंट वाइज कोई आपको क्वेश्चन देखेंगे तो आसानी से आप कर लें। इसके बाद आप लोग कमेंट करके मुझे सब्जेक्ट बता देंगे, जैसे ही कंप्लीट होगा वो सब्जेक्ट हम लोग स्टार्ट कर लेंगे। चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें पूछा गया है हाइड्रोपोनिक्स क्या होता है, what is hydroponics. Option A है मृदा संरक्षण, ऑप्शन बी है सब्जियों का अध्ययन, ऑप्शन सी है मिट्टी के बिना बढ़ते पौधे और ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए आप लोगों ने पिछली क्लास में कहा था कि मैम आवाज़ स्लो आ रही है, तो आज मैंने इम्प्रूव किया है, मैंने माइक चेंज किया है। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आज आप लोग को आवाज़ सही आ रही है या नहीं आ रही है। तो ये प्लीज़ आप लोग बता दीजिएगा, जिससे ये आप लोग को दिक्कत हो रही है आवाज़ की वो ना रहे आगे से। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, मिट्टी के बिना जो भी पौधे ग्रो करते हैं उसे हाइड्रोपोनिक्स की कैटेगरी में रखते हैं, हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। थ्री नाइन्टी सेवेंथ क्वेश्चन है, डार्विन का प्राकृतिक चयन का सिद्धांत आधारित है। Darwin theory of natural selection is based on, option A है अधिक प्रजनन, ओवर प्रोडक्शन, ऑप्शन बी है struggle for existence and variation यानी कि अस्तित्व और विविधता के लिए संघर्ष, ऑप्शन सी है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट अर्थात योग्यतम की उत्तरजीविता, और ऑप्शन डी है ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी। हाई स्कूल के टाइम पे ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता था और हम लोगों ने रट रट के इसको याद किया था। आप चाहे किसी भी बैकग्राउंड से रहे हों या आपने पढ़ा है और ये बार बार बोलते हैं, इसका आंसर मुझे नहीं लगता कि आपको इसका आंसर नहीं आता होगा, फिर भी मैं बताऊंगी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी।
अब बहुत लोग सोच रहे होंगे यहाँ पर तो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट होना चाहिए, लेकिन अगर आपको पूरी थ्योरी याद होगी तो आपको इसका आंसर पता होगा। देखिए, अब तक तो आप डार्विन थ्योरी भूल चुके होंगे, तो मैं याद दिला देती हूँ। ये जो डार्विन थ्योरी है नेचुरल सिलेक्शन की, इसमें इन्होंने सबसे पहला पॉइंट बताया over production. It means all organisms produce much more offsprings than that can actually survive. It means सभी ऑर्गेनिज्म अपनी जैसी बहुत ज़्यादा ऑफ स्प्रिंग को प्रोड्यूस करते हैं। उसमें से जो भी देखेंगे, अब देखिए बहुत ज़्यादा स्पीसीज़ होंगी तो उनमें क्या होगा, स्ट्रगल होगा आपस में जीने के लिए, खाने के लिए, रहने के लिए, सर्वाइव करने के लिए। तो स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस और वेरिएशन यही है कि जब ज़्यादा स्पीसीज़ होंगी, ज़्यादा ऑर्गेनिज्म होंगे तो अपनी एग्जिस्टेंस के लिए स्ट्रगल करेंगे। ठीक है, जो भी उनमें से अडेप्ट कर पाएगा इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वही सर्वाइव कर पाएगा। ये तीसरी थ्योरी में बताया सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। तो ये कुछ पॉइंट बताए थे। इसके अलावा इन्होंने variations exist within a population भी बताया था। ये एक छोटी सी थ्योरी के माध्यम से मैंने आपको समझाया, याद दिलाने की कोशिश की है। तो आप बस यही समझिए कि ओवर प्रोडक्शन होगा, अधिक प्रजनन होगा। अधिक प्रजनन होगा तो आपस में क्या होगी, एग्जिस्टेंस के लिए आपस में मतलब स्ट्रगल होगा, खाने को लेकर के, रहने को लेकर के, स्थान को लेकर के, हर एक चीज़ को लेकर के। लेकिन उसमें से भी वही सर्वाइव कर पाएगा जो थोड़ा तेज़ होगा, फुर्तीला होगा। आपने किसी डॉगी के बच्चे को देखा होगा ना, मैं उसमें एग्जांपल देती हूँ, तो बहुत सारे बच्चे रिप्रोड्यूस करते हैं अपने जैसे ही बहुत सारी प्रजाति को प्रोड्यूस करते हैं। अब इसमें से आप देखेंगे सारे तो जानवर नहीं बच पाते ना, उसमें से कुछ ही कुछ तेज़ होते हैं जो गए अपनी माँ के पास जल्दी से दूध पी लिया, दौड़ रहे हैं, भाग रहे हैं। लेकिन कुछ आप देखते हैं उसमें से एक ढीला सा होता है, छोटा सा होता है, वो कम सर्वाइव कर पाता है क्योंकि छोटा रह जाता है, उसकी ग्रोथ भी नहीं हो पाती क्योंकि वो अपनी माँ तक पहुँच ही नहीं पाता है दूध पीने के लिए। तो इसमें से है जो फुर्तीले हैं, जो तेज़ हैं, जो इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को ढाल लेते हैं, वो सर्वाइव कर जाते हैं, बाकी नहीं सर्वाइव कर पाते हैं। ये सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, आपने जिराफ वाला डायग्राम वहाँ पर देखा होगा। खैर ये एक्सप्लेनेशन थोड़ा लंबा हो गया, लेकिन मैं इसलिए समझा रही थी कि अगर ऐसे प्रश्न आते हैं तो आपसे ये गलत ना होने पाए।
अगला प्रश्न है, जैविक विकास के संदर्भ में सांपों में अंगों की हानि को किस परिघटना द्वारा समझाया गया है? In the context of organic evolution the loss of limbs in snakes is explained by the phenomena of बिलों में रहने के लिए अनुकूलन, adaptation to living in burrows. Option B है नेचुरल सिलेक्शन अर्थात प्राकृतिक चयन। ऑप्शन सी है use and disuse of organs मतलब अंगों का उपयोग और अनुपयोग। ऑप्शन डी है नन ऑफ दीज. इसमें से बताना है कौन सा उत्तर सही होगा। ऑप्शन सी राइट होगा। देखिए ये थ्योरी समझाई गई है, अंगों का जिन अंगों का उपयोग रहता है वो और विकसित होते जाते हैं, जिन अंगों का उपयोग नहीं होता वो धीरे धीरे खत्म होते जाते हैं, अवशिष्ट बचते हैं। तो पहले क्या हुआ था कि सांपों में जो होता था पैर हुआ करते थे, पहले के सांपों में पैर होते थे, लेकिन वो अपने बिल में कैसे जाते थे, रेंग करके जाते थे, पैरों का यूज़ नहीं था। तो धीरे धीरे ये पैर खत्म हो गए और अब आप देखते हैं सांपों में पैर तो नहीं दिखाई देते। फिर अगला प्रश्न देखिए, मलेरिया के इलाज के लिए निम्नलिखित में से कौन सी दवा का उपयोग किया जाता है?
ऑप्शन इसमें आप देखेंगे नंबर वाइज दिया गया, उसके अनुसार ऑप्शन देखेंगे। फर्स्ट है कुनैन, सेकंड है प्राइमाक्वीन, थर्ड है एटवाकोन और फोर्थ है क्लोरोक्वीन। इसमें से बताना है कौन सा उत्तर सही होगा और ये चारों की चारों मलेरिया में यूज़ की जाती है मेडिसिन। ऑप्शन डी होगा वन टू थ्री फोर। तो अब अगर किसी को मलेरिया में दवा देना है तो आप समझ जाएंगे कौन सी मेडिसिन देनी है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सांप है जो प्रकृति में जहरीला है? कोबरा, वाइपर, करैत। इनमें से बताना है कौन सा जहरीला है। तो ऑप्शन डी राइट होगा, तीनों के तीनों ही जहरीले हैं। वैसे मुझे सांप देखना पसंद है, मैंने रियल में तो इतने नहीं देखे, एनिमल प्लैनेट में मैंने बहुत देखा या डिस्कवरी चैनल पे आप देखेंगे तो जो भी आपको सांप या कोबरा, वाइपर, करैत देखना है ना, इनकी इमेज डालिएगा और बहुत बढ़िया बढ़िया सी इमेज आ जाएंगी और वीडियोस भी आप देख सकते हैं। चलिए फोर हंड्रेड फर्स्ट क्वेश्चन है, गर्म खून वाले जानवर वे होते हैं जो अपने शरीर का तापमान बनाए रखने में सक्षम होते हैं। Warm blooded animals are those which are able to keep their body temperature. Option इसमें पहला है वायुमंडलीय तापमान के बराबर रखते हैं। ऑप्शन बी एक समान तापमान हर समय रहता है इनका। ऑप्शन सी पर्यावरण से अधिक रहता है। ऑप्शन डी है पर्यावरण से कम रहता है। देखिए जो गर्म खून वाले जानवर होते हैं ना, ये अपने तापमान एक समान रखते हैं, इनका कांस्टेंट टेम्परेचर रहता है हमेशा। ऑप्शन बी राइट होगा। अगला क्वेश्चन थोड़ा इंटरेस्टिंग सा है और इसमें बताना है इसमें से कौन सा जीव है जो श्वास लेता है त्वचा से। Which organism among these breathes from skin. Option first है मछली, फिश, ऑप्शन बी है कबूतर, ऑप्शन सी है मेढक और ऑप्शन डी है तिलचट्टा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मेढक। मेढक अपनी त्वचा से रेस्पिरेशन करते हैं या स्किन से सांस लेते हैं। ऑप्शन सी राइट होगा, मेढक। अगला प्रश्न देखिए और अब इसमें बताइएगा कि इनमें से कौन सा कीट नहीं है। पहला ऑप्शन है तितली, दूसरा ऑप्शन है मच्छर, तीसरा ऑप्शन है तिलचट्टा और ऑप्शन डी है मकड़ी, स्पाइडर बोलते हैं जिसको। इसका सही उत्तर देखिए क्या हो जाएगा, मकड़ी। ये एक तरह का कीट नहीं है, बाकी सारे कीट हैं, तितली, मच्छर, तिलचट्टा, ये सारे कीट की कैटेगरी में हैं, इंसेक्ट की कैटेगरी में है। इंसेक्टिसाइड लाते हैं ना इन पे छिड़कने के लिए, तो वही है तिलचट्टा, मच्छर और तितली, ये कीट आते हैं, मकड़ी नहीं होती। अगला प्रश्न है, सांपों की विष ग्रंथि किसके अनुरूप होती है? Poison gland of snakes is homologous to. Option A है स्तनधारियों की वसामय ग्रंथियाँ, ऑप्शन बी है कशेरुकियों की लार ग्रंथि अर्थात salivary gland of vertebrates, option C है बोथ ऑफ अबव, पहली तो सिबेसिस ग्लैंड है मैमल्स की और दूसरी सलाइवरी ग्लैंड है वर्टिब्रेट्स की। ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं, मतलब जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा जो सलाइवरी ग्लैंड होती हैं, जो लार ग्रंथियां होती हैं वर्टिब्रेट्स में, उनके समान होती हैं सांपों की विष ग्रंथियां। होमोलॉगस ऑर्गन्स वो होते हैं जो एक समान ऑर्गन होते हैं। तो देखेंगे जैसे लार ग्रंथियां होती हैं वैसे ही सांपों की विष ग्रंथियां होती हैं। लार सिक्रीट होती है ऐसे ही उनमें विष सिक्रीट होता है, लार जैसा ही सब्सटेंस रहता है, लिक्विड सब्सटेंस रहता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पौधे का भंडारण अंग तना नहीं होता है? ऑप्शन ए है गन्ना, ऑप्शन बी है अदरक, ऑप्शन सी है शकरकंद और ऑप्शन डी है आलू। इसका राइट आंसर आप सभी को पता होगा। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है। ये जो स्वीट पोटैटो है या शकरकंद है, ये भंडारण का अंग जो है तना नहीं होता इसमें, इसमें रूट होती है, जड़ होती है। इसके अलावा गन्ना, अदरक, आलू, इन सब में स्टोरेज पार्ट क्या होगा, आप देखेंगे स्टेम होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कवक और उच्च पौधों की जड़ों के बीच उपयोगी क्रियात्मक संबंध है? ऑप्शन ए है जैव उर्वरक, ऑप्शन बी है लाइकेन, ऑप्शन सी है कोरलॉयड रूट या फिर ऑप्शन डी है माइकोराइजा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी माइकोराइजा। अगला प्रश्न है, परजीवियों के भीतर परजीवियों की जो उपस्थिति है यह एक घटना है जिसे इस रूप में जाना जाता है। The presence of parasites within parasites is a phenomena known as. Option A है सहभोजिता, ऑप्शन बी है अति परजीविता, ऑप्शन सी है अंतर परजीविता और ऑप्शन डी है बहिर्परजीवी। इसमें से कौन सा आंसर राइट होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी अति परजीविता बोलते हैं इसे या हाइपर पैरासिटिज्म बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लौंग पौधे के निम्नलिखित में से किस भाग से प्राप्त होती है? सूखे पत्ते, ऑप्शन बी है सूखे बीज, ऑप्शन सी है सूखे तने या ऑप्शन डी है सूखे फूल की कलियां। तो इसमें कौन सा आंसर आप चूज़ करेंगे? इसका राइट आंसर चूज़ करेंगे ऑप्शन डी, सूखे फूल की जो कलियां होती हैं वो लौंग उससे ही प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा फॉल्स फ्रूट नहीं है? Which of the following is not a false fruit. सबसे पहले समझिए फॉल्स फ्रूट होते क्या हैं। सबसे पहले समझिए फॉल्स फ्रूट क्या होते हैं। तो फॉल्स फ्रूट का जो फॉर्मेशन है ये ओवरी से ना होकर के उनका जो एडजेसेंट पार्ट होता है, जैसे कि कार्पेल और एक्सटीरियर पार्ट्स हो गए, उनसे फॉर्मेशन होता है। अब इसमें देखिए काजू दिया गया है, सेब दिया गया है, खीरा है और आलू बुखारा है जिसे प्लम बोलते हैं। इसमें बताइए कौन सा उत्तर सही होगा और इसमें आप जो आंसर राइट करेंगे वो हो जाएगा ऑप्शन डी, ये फॉल्स फ्रूट नहीं है। इसके अलावा काजू, सेब और जो खीरा है ये क्या होते हैं, ये फॉल्स फ्रूट होते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा राइट होगा, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, लीची को किस प्रकार के फल की श्रेणी में रखा जा सकता है? अब इसमें ड्रूप है, हेस्पीडियम है, नट है या फिर इनमें से कोई नहीं है। इसका सही उत्तर देख लीजिए, हो जाएगा ऑप्शन ए, ये ड्रूप प्रकार का फल होता है लीची। देखिए जो ड्रूप फल होते हैं इनमें क्या होता है कि बाहर साइड एक कवरिंग होती है, अंदर उनका जो बीज होता है वो हम लोग खाते हैं, ठीक है। तो ये ड्रूप फल हो गया। अब आप लीची देखते हैं, लीची के ऊपर एक कवरिंग होती है, कवरिंग के अंदर का पार्ट हम लोग खाते हैं, अंदर एक बीज होता है। तो ये एक ड्रूप कैटेगरी हो गई फल की जिसमें ये आता है। ऑप्शन ए राइट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवों के निम्नलिखित समूहों में से किस एक का डूबने से मृत्यु का निदान करने में महत्व है? लाइकेन, प्रोटोजोआ, साइनोबैक्टीरिया या फिर diatom. Which one of the following groups of organism has significance in diagnosing the death by drowning? Lichen, protozoa, cyanobacteria, diatoms में से बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, डायटम के द्वारा। अगला प्रश्न है, सहतूत के फल को किस नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन ए है सोरोसिस, ऑप्शन बी है समर, ऑप्शन सी है साइकोनस या ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सोरोसिस के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा फल सोरोसिस फल का उदाहरण है? अभी हम लोगों ने पढ़ा। ऑप्शन है अंजीर, अनानास, ऑप्शन सी है सहतूत और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा सारे के सारे, ऑप्शन डी राइट होगा। ये सारे के सारे सोरोसिस फल के उदाहरण हैं। अगला प्रश्न है, मधुमेह के उपचार में प्रयुक्त होने वाले हार्मोन इंसुलिन की खोज किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन ए है F G Banting, option B है स्लेडन और स्वान, ऑप्शन सी है हुक और ऑप्शन डी है ब्राउन। इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, F G Banting ने की थी। स्लीडन और स्वान ने, मतलब ये दो साइंटिस्ट जो थे, इन्होंने थ्योरी दी थी सेल थ्योरी। रॉबर्ट हुक ने कोशिका सेल की खोज करी और ये जो ब्राउन है इन्होंने न्यूक्लियस की खोज करी। ओके, ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टमाटर के लाल रंग के लिए निम्नलिखित में से कौन जिम्मेदार है? Which one of the following is responsible for the red colour of tomato? Option A है बी कैरोटीन, बीटा कैरोटीन बोलते हैं इसको, ऑप्शन बी है एंथोसाइनिन, ऑप्शन सी है लाइकोपीन और ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। और इसका आंसर रट लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा लाइकोपीन। अगला प्रश्न है, यीस्ट और मशरूम एक तरह के हैं, एल्गी, कवक, जिम्नोस्पर्म या फिर ट्यूबरस रूट्स हैं, कंदयुक्त जड़ें हैं। तो इसका राइट आंसर है ये एक तरह के फंगस हैं, ठीक है, यीस्ट और मशरूम ये फंजाई की कैटेगरी में आते हैं। अगले प्रश्न में कपास का प्रमुख घटक बताना है क्या होता है? प्रोटीन, सेलुलोज, फैटी एसिड्स या फिर जीवाणु। और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सेलुलोज होता है इसका मुख्य घटक। अगला प्रश्न है, लाइकेन बनाने के लिए शैवाल और कवक के बीच संयोजन को क्या कहते हैं? The interaction between algae and fungi to form lichen is called. Parasitism बोलते हैं, म्यूटलिज्म बोलते हैं, कन्वर्जन या फिर कॉमेंसलिज्म बोलते हैं। ठीक है, हिंदी में देख लीजिए। परजीवीवाद, ऑप्शन बी है पारस्परण, ऑप्शन सी रूपांतरण और ऑप्शन डी है सहभोजवाद। अगर इस तरह प्रश्न आता है तो आप जाएंगे ऑप्शन बी वाले उत्तर के साथ, इसे म्यूचुअलिज्म बोलते हैं या पारस्परण बोलते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन दिए गए हैं और इतने स्टेटमेंट देख के घबराइए नहीं, पहले ध्यान से पढ़िए। प्रश्न पूछा गया which of the following statement is incorrect regarding the general difference between plant and animals है। तो पौधे और जंतु कोशिकाओं के बीच में क्या डिफरेंस होता है वो पूछा गया है। पहला है, और इसमें से बताना है कौन सा गलत दिया गया है, ये भी ध्यान रखिएगा। पहला स्टेटमेंट है mature plant cell has one large vacuole whilst animal cell has many small vacuoles. तो इसमें बताया गया है जो पादप कोशिकाएं ये मैच्योर नहीं, यहाँ पर होगा प्लांट सेल जो होती है, मतलब या परिपक्व भी देख लेते हैं। तो परिपक्व प्लांट सेल में या मैच्योर प्लांट सेल में जो लार्ज वैक्यूल्स पाए जाते हैं और एनिमल सेल में आप देखेंगे छोटे वैक्यूल्स होते हैं। पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। सेकेंड स्टेटमेंट देखिए, plant cell have cellulose cell walls whilst animal cell do not. तो प्लांट सेल में सेलुलोज की सेल वॉल बनी होती है, लेकिन आप देखेंगे एनिमल सेल में नहीं होती है, तो ये भी आप देखेंगे करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन सी है plant cell do not have plasma membrane unlike animal cells which do. अर्थात इसमें बताया गया जंतु कोशिकाओं में आप देख रहे हैं इसमें प्लाज्मा सेल है, लेकिन आप पा रहे हैं कि पादप कोशिकाओं में प्लाज्मा झिल्ली नहीं होती, इस स्टेटमेंट में बताया गया, और ये इनकरेक्ट है। तो ऑप्शन डी अपने आप ही सही हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट होगा। देखिए जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये दोनों में पाई जाती है, वो चाहे एनिमल सेल हो, एनिमल सेल में तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही पाई जाएगी, लेकिन जो आप देखेंगे प्लांट सेल होती है इसमें सेल वॉल तो होती ही है, इसके साथ साथ क्या होगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी होती है। ठीक है, ये देखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट होती है। इसमें ये न्यूक्लियस हो गया, दोनों में न्यूक्लियस हो गया। मैं एक अच्छे से डायग्राम ड्रॉ करके आपको डिफरेंस समझा देती हूँ, जिससे अब आपको गलती नहीं होगी इस क्वेश्चन में। ये बेसिक सा क्वेश्चन है, इसमें आना चाहिए। जैसे कि ये एक एनिमल सेल है, ठीक है, इसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन पाई जाएगी, एक झिल्ली होती है। दूसरी मान लीजिए ये प्लांट सेल है, आप लोगों ने अपने स्कूल टाइम पे बनाई होगी बहुत बार ये सेल, इसको देख लीजिए, ऐसे ड्रॉ किया है मैंने। तो इसमें प्लांट सेल में देखिए सेलुलोज की बनी होती है ये सेल वॉल, ठीक है, सेलुलोज की बनी होगी, और ये क्या करती है, रिजिडिटी, दृढ़ता प्रदान करती है। तो अगर आप प्लांट्स को टच करके देखेंगे तो कितने हार्ड होते हैं, रिजिड होते हैं ना, लेकिन अपनी बॉडी टच करेंगे तो क्या होता है, आप टच करेंगे तो फिंगर आसानी से आपकी बॉडी में अंदर चली जाती। क्यों? क्योंकि आपकी जो सेल्स हैं वो कैसे बनी हुई, एनिमल सेल है प्लाज्मा सेल से बनी हुई, लेकिन यहाँ पर एक हार्ड कवरिंग है प्लांट में, क्या है, ये होती है सेलुलोज की बनी हुई सेल वॉल, जो इसको दृढ़ता प्रदान करती है। अब न्यूक्लियस दोनों में ही है, न्यूक्लियस वगैरह मैं जब ये चैप्टर पढ़ाऊंगी तो डिटेल में समझाऊंगी, बस ये समझ लीजिए, यहाँ पे जो फैक्ट्स दिए गए हैं उनको समझिए। अब देखिए दूसरी चीज़ इसमें बताई गई है कि इनमें जो वैक्यूल्स, देखिए इनमें छोटे छोटे होते हैं, एनिमल सेल में छोटे छोटे होंगे वैक्यूल्स, लेकिन यहाँ पे आपने प्लांट सेल में जब भी ड्रॉ किया होगा देखा होगा बड़े बड़े होते हैं वैक्यूल्स। तो ये जो रिक्तिकाएँ हैं ये प्लांट सेल में बड़ी होती हैं और देखेंगे आप पौधे ये जो जानवरों में है तो इसमें छोटी होती हैं। तो तीनों फैक्ट्स मैंने इसमें समझा ही दिए हैं आपको, ये मेजर डिफरेंस था जो इसमें दिए गए हैं। बाकी आगे मैं जब साइटोलॉजी पढ़ाऊंगी या फिर सेल के बारे में पढ़ाऊंगी तब वहाँ पर क्लियर कर दूंगी।
क्योंकि एक एक क्वेश्चन में अगर हम एक्सप्लेन करने में बैठेंगे ना तो फिर दस दस बीस बीस मिनट एक ही क्वेश्चन में चला जाएगा। तो इसलिए दोपहर वाली क्लास इसीलिए चल रही है, वहाँ पे थ्योरी ज़रूर कंप्लीट करते रहिए, डाउट नहीं रहेंगे। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग प्रोटीन संश्लेषण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? इंग्लिश में देखिए, which of the following cell organelles play the most significant role in protein synthesis. Option A है endoplasmic reticulum and ribosome, option B है Golgi apparatus and mitochondria, option C है लाइसोसोम एंड माइटोकॉन्ड्रिया और ऑप्शन डी है लाइसोसोम एंड सेंट्रोसोम। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए। देखिए ये न्यूक्लियस अभी मैंने अंदर बनाया था ना, तो न्यूक्लियस से ही लगे होते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर देखा होगा आपने। ये न्यूक्लियस है, मैं फिर से ड्रॉ कर दे रही हूँ सही से। ये मान लीजिए न्यूक्लियस है, ठीक है, ये डबल मेम्ब्रेन होता है, इसी से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कनेक्ट रहता है। कुछ रफ होते हैं, कुछ स्मूथ होते हैं, ऐसा ऐसा स्ट्रक्चर आपने देखा है ना, ये होते हैं। इन पे देखिए जो रफ होते हैं ना, इन पे ये दानेदार ये राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं इन पे। ये राइबोसोम क्या करते हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और राइबोसोम क्या करते हैं, प्रोटीन की सिंथेसिस करते हैं। तो प्रोटीन की सिंथेसिस किसके द्वारा होती है, राइबोसोम के द्वारा। ऑप्शन ए राइट होगा। एक एक करके जो भी क्वेश्चंस आते जा रहे हैं मैं उनको एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ, जिससे आपके डाउट ना रहे उस क्वेश्चन को लेकर के कि क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है। खासकर आप देख रहे हैं एग्जाम में पूछने का तरीका भी बदल रहा है, लेवल भी थोड़ा बढ़ा दिया गया है, तो हर क्वेश्चन के बारे में आप पढ़ते हैं तो उसके बारे में कुछ ना कुछ और जानकारी भी मुझसे पाते हैं, जिससे अगले प्रश्न आपके तैयार होते रहें। अगर वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर भी करते रहिए, या फिर आपका जो भी सुझाव है इन क्लासेस को लेकर के ज़रूर बताइए। अगर आप न्यू हैं इस चैनल पर तो आपको क्लास कैसी लगी रिव्यू ज़रूर दीजिए, और अगर आपको कोई डाउट है किसी भी क्वेश्चन में कमेंट करके पूछ सकते हैं मुझसे। ऐसे ही और क्वेश्चन के साथ मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में। कुछ क्वेश्चंस में मैंने एक्सप्लेन किया है ठीक ठाक, लेकिन बहुत लंबा टाइम लेने से भी मतलब नहीं है, आपको उतने क्वेश्चंस भी सॉल्व कराने होते हैं। जो भी एक्सप्लेनेशन है मैं जब सब्जेक्ट पढ़ाऊँगी तो उसको बहुत अच्छे से कवर कराऊंगी, जैसे कि मैं ज्योग्राफी में करा रही हूँ। तो प्रिपेयर रहिए मेरे साथ अगले सब्जेक्ट्स को भी पढ़ने के लिए। अभी ज्योग्राफी कंप्लीट कीजिए। मिलती हूँ अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।